Hello students, welcome to channel sabkuchknow. आज आप लोग पढ़ेंगे Ncert class 9 math का प्रश्नावली 3.2 का इंट्रोडक्शन और प्रश्नावली 3.2। इससे पहले वाले पार्ट में आप लोगों ने प्रश्नावली 3.1 पूरा कंप्लीट किया था। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि सभी लोग घर बैठे आसानी से ऑनलाइन पढ़ाई कर सकें। तो यहाँ देखिए, ये जो 3.2 का इंट्रोडक्शन है काफ़ी इम्पोर्टेंट है। इससे आप लोगों को किसी भी क्लास में, आप लोग जब ऊंचे क्लास में जाएंगे तो इससे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, या कोई भी कंपटीशन वाला एग्जाम देने जाएंगे आप लोग तब भी यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आप लोग ध्यान से इसको पहले इंट्रोडक्शन को समझेंगे और फिर प्रश्नावली 3.2 को भी सॉल्व करना सीखेंगे। तो हम लोग इसमें सबसे पहले देखते हैं, आप लोगों ने संख्या रेखा पढ़ा, पहले चैप्टर में संख्या रेखा आप लोगों ने जाना था। तो पहले संख्या रेखा से हम लोग समझते हैं। संख्या रेखा में आप लोगों ने देखा था कि बीच में कहीं एक जगह हम लोग जीरो लेते हैं, राइट साइड में बराबर दूरी पर प्लस वाले संख्या होते हैं, plus one, plus two, plus three, plus four, ऐसे राइट साइड में जीरो के प्लस वाले संख्या होते थे संख्या रेखा पर, और बाएं साइड में minus one, minus two, minus three, ऐसे माइनस वाले संख्या होते थे। यहाँ पर आप लोग निर्देशांक ज्यामिति पढ़ रहे हैं, तो इसमें क्या करना है, किसी तल पर एक बिंदु की स्थिति बताना है, इसको आप लोग पढ़ रहे हैं। इसमें क्या था, किसी संख्या रेखा पर बिंदु की स्थिति बताना था, जबकि इसमें किसी तल पर बताना है किसी बिंदु की स्थिति को। तो इस निर्देशांक ज्यामिति में तो हमने पहले चैप्टर में बताया था संख्या रेखा। मान लीजिए एक और संख्या रेखा हम लोग ठीक इसी तरह का ऐसे ऊपर से नीचे की तरफ लेते हैं, बीच में मान लीजिए यहाँ जीरो हम लोग लिखते हैं, इधर ऊपर के साइड में प्लस वाले संख्या हम लोग ले लेते हैं और जीरो से नीचे के साइड में हम लोग माइनस वाले संख्या ले लेते हैं ऐसे। तो ध्यान दीजिए, ये दोनों संख्या रेखा ही है। ये क्षैतिज लाइन इसको कहते हैं, ये ऊपर से नीचे को ऊर्ध्वाधर लाइन कहते हैं। कोई भी लाइन आप लोग कहीं भी देखेंगे, अगर ऊपर से नीचे लाइन हो तो उसको ऊर्ध्वाधर लाइन कहते हैं, और बाएं से दाएं साइड में ऐसे हो तो इसको क्षैतिज लाइन कहते हैं। इन ऊर्ध्वाधर और क्षैतिज लाइनों को अगर हम लोग इस प्रकार से मिला दें दोनों को, ध्यान दीजिएगा क्या कर रहे हैं, ये संख्या रेखा हमने क्षैतिज में लिया, ये संख्या रेखा ऊर्ध्वाधर में लिया।
हम क्या करें, हम लोग ये क्षैतिज रेखा, संख्या रेखा जो है और ये ऊर्ध्वाधर जो रेखा है, इस दोनों को अगर हम लोग एक में मिला दें तो देखिए कैसे मिलाना है। ये जीरो को हम लोग ऐसा मिलाएं कि इस जीरो पर आए, मतलब ये जो बिंदु है जीरो और ये बिंदु जीरो, हम लोग दोनों ऐसा रखें कि दोनों जीरो एक पर आ जाएं। देखिए कैसे हम लोग यही दोनों को एक में मिलाते हैं। मान लीजिए ये जीरो है, ये वाला हम लोग फिर से बनाते हैं, ये प्लस वन है, ये प्लस टू है, ये प्लस थ्री है, ये प्लस फोर है, और इधर के तरफ देखिए minus one, minus two, minus three, इस तरह से है। हम लोग क्या करते हैं, इस वाले लाइन को जो क्षैतिज वाला लाइन है, ये जो ऊर्ध्वाधर वाला लाइन है, इसको इसी पर रख देते हैं। कैसे रखेंगे, ये वाला बिंदु इस बिंदु पर रखना है, मतलब ऐसे बनेगा कुछ। ये बिंदु हमने इसी पर रखा तो संख्याएं ये देखिए ऊपर चले जाएंगे, ऐसे plus one, plus two, plus three, plus four, इस तरह से हुआ। और नीचे ये माइनस वाले आ जाएंगे, minus one, minus two, minus three, minus four, इस तरह से। तो देखिए हमारा तल जो है, इस समतल ये जो हमने लिया था ये समतल है, चार भागों में बट गया है। देखिए एक दो तीन चार भाग में बट गया है। इस समतल पर पूरा ऐसे ऊपर से नीचे है और बाएं दाएं लाइन खींचा तो चार भागों में बटेगा ही। तो देखिए इसको हम लोग कहते हैं चार भागों में बट गया पहला चतुर्थांश। इसका नाम क्या होता है, पहला चतुर्थांश, फर्स्ट चतुर्थांश इसको कहेंगे। इधर से गिनते हैं, देखिए पहले के बाद ये दूसरा आता है, ये है सेकेंड चतुर्थांश, इसको कहते हैं थर्ड चतुर्थांश, और इसको कहते हैं फोर्थ चतुर्थांश। तो देखिए चारों चतुर्थांश ऐसे होते हैं। जब हम लोग किसी तल पर, ध्यान दीजिए हम क्या कहने वाले हैं, किसी तल पर जब हम लोग दो लाइनें इस प्रकार लंबवत एक दूसरे से खींचते हैं, ये दोनों कैसे हैं, सीधे हैं, सीधे मतलब लंबवत एक दूसरे से नब्बे अंश के कोण पर हैं, ऐसे दो लाइन जब हम लोग खींचेंगे तो एक लाइन को देखिए कहेंगे, इसको कहेंगे यक्स अक्ष। ध्यान दीजिएगा, आप लोग क्लास एट में पढ़ भी चुके हैं। इस वाले लाइन को जो ये क्षैतिज लाइन है, बाएं से दाएं वाला जो लाइन होता है इसको कहते हैं यक्स अक्ष। ऊपर से नीचे वाला जो लाइन होता है इसका नाम होता है वाई अक्ष। यहां पर हमने आप लोगों के समझने के लिए इसको बनाया था, इसको यहां से हटाते हैं अब। तो देखिए अब ये जो तल हो गया, ध्यान दीजिए ये जिस तल पर हमने बताया ये व्हाइट बोर्ड है, ये एक तल है, जिस तल में यक्स अक्ष और वाई अक्ष तथा चारों चतुर्थांश दिए हों उस तल का नाम क्या हो जाएगा? कार्तीय तल। याद रखिएगा इसको, कार्तीय तल। इसी को यक्स वाई तल भी कहते हैं। इसी को किसको किसको कहेंगे? जिस भी तल पर, जिस भी तल पर यक्स अक्ष, वाई अक्ष और चारों चतुर्थांश दिए हों उसी तल का नाम क्या होता है? कार्तीय तल या यक्स वाई तल। कार्तीय तल। और इसी कार्तीय तल के द्वारा ही, इसी कार्तीय तल पर इन अक्षों के द्वारा ही किसी बिंदु का स्थान निर्धारित किया जाता है। किसी बिंदु का स्थान निर्धारित करने के लिए ये जो कार्तीय तल जिन्होंने बनाया, जिन वैज्ञानिक ने इसका प्रतिपादन किया, उनका नाम है रेने देकार्ते। रेने देकार्ते उन वैज्ञानिक का नाम है जिन्होंने इसका खोज किया था। तो आप लोगों ने चतुर्थांश समझ लिया, इसको पहला, दूसरा, इसको तीसरा, इसको चौथा कहते हैं। यहाँ जहां पर दोनों अक्ष, यक्स अक्ष और वाई अक्ष, जहां पर दोनों यक्स अक्ष और वाई अक्ष जिस बिंदु पर मिलते हैं या एक दूसरे को प्रतिच्छेदित करते हैं, एक दूसरे को काटते हैं, उसे हम लोग कहते हैं मूल बिंदु। इसका नाम क्या है, यहां लिखते हैं मूल बिंदु। क्या नाम है इसका? मूल बिंदु। जहां पर यक्स अक्ष वाई अक्ष दोनों एक दूसरे को काटते हैं वहां उसका नाम है मूल बिंदु। अब इसमें आता है बात निर्देशांक का। निर्देशांक किसको कहते हैं? मूल बिंदु का जो निर्देशांक होगा इसका, इसका निर्देशांक होगा, आप लोग याद रखेंगे, अभी पता चलेगा निर्देशांक किसको कहते हैं। निर्देशांक इसका होता है जीरो जीरो।
ध्यान दीजिए निर्देशांक क्या होगा। किसी बिंदु की स्थिति बताने के लिए हमने बताया था आप लोगों से कि दो सूचनाओं की जरूरत होगी, उन्हीं दोनों सूचनाओं को निर्देशांक कहते हैं। निर्देशांक को हमेशा दोनों को कॉमा लगा के ब्रैकेट में लिखते हैं। ये होते हैं निर्देशांक। दो जो सूचना होंगे किसी बिंदु की स्थिति को बताने वाले, उन्हीं को निर्देशांक कहेंगे। और इसमें आप लोगों को चिन्ह याद रखना है। पहले चतुर्थांश का चिन्ह क्या होगा, सभी चतुर्थांश में दो दो बिंदु होंगे, दो सूचनाएं, दो निर्देशांक। तो इसका देखिए चतुर्थांश पहले का जो चिन्ह होता है दोनों प्लस प्लस होता है। इसमें जो भी संख्या होंगे, जो भी सूचना मिलेगा, दोनों का चिन्ह क्या होगा, प्लस होगा। इसमें देखिए क्या होता है, इसमें होता है माइनस प्लस, इसमें होता है माइनस माइनस, इसको याद रखना आप लोगों को। और चौथे चतुर्थांश में होता है प्लस माइनस, ये आप लोगों को याद रखना है। अब इसी चतुर्थांश को हमको और डिटेल में इसमें समझना है। अभी निर्देशांक कैसे लिखते हैं, कैसे किसी बिंदु की स्थिति बताएंगे, तो फिर आगे हम लोग देखते हैं। इसको यहां से हटाते हैं। तो देखिए अब हम लोग यहां समझते हैं, यही हमने कार्तीय तल इसको बना लिया है, मतलब दोनों अक्ष हो गए और चार चतुर्थांश हो गए, तो ये इसी का नाम है कार्तीय तल। इसमें मान लीजिए हम लोग क्या करते हैं कि कोई बिंदु यहाँ पर ले लेते हैं, कोई बिंदु हमने यहाँ पर ले लिया है। अब इस बिंदु का नाम मान लीजिए है P, P कोई बिंदु है। इस बिंदु का हमको निर्देशांक बताना है, ध्यान दीजिएगा। निर्देशांक मतलब यक्स अक्ष से कितना दूरी पर है, वाई अक्ष से कितना दूरी पर है, ये यक्स अक्ष से कितना दूरी पर है। हम लोग उस बिंदु को थोड़ा किनारे और लेते हैं यहाँ, तब आप लोग अच्छे से समझेंगे। तो देखिए हमने क्या किया है, इस पर इस तल में हमने कोई एक बिंदु ले लिया है P। इस P का हमको निर्देशांक बताना है। निर्देशांक मतलब क्या होता है, यक्स अक्ष से कितने दूरी पर है, वाई अक्ष से कितने दूरी पर है। तो ध्यान देंगे आप लोग, यक्स अक्ष ये है, यक्स अक्ष से ये कितना दूरी पर है, देखिए इस इसके सामने है तो कितना दूरी पर है, देखिए एक दो तीन, मतलब यहां से अगर हम लोग P से इस पर लंब खींचते हैं ऐसे, ध्यान दीजिए, P बिंदु को अगर हमको बताना है कि इस यक्ष वाले अक्ष से कितना दूरी पर है ये, तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से ये लंबवत जो दूरी होगा यही नाप लेंगे, मतलब कितना दूरी है, देखिए तीन तक का दूरी है, प्लस तीन तक का। यक्ष अक्ष से कितना दूरी पर है, प्लस तीन तक का दूरी है। यहाँ लिखते हैं, अभी आप लोग समझेंगे, यक्ष अक्ष से प्लस तीन मात्रक दूरी P है, कितना दूरी है, मात्रक मतलब जब सेमीमीटर नहीं दिया हो तो मात्रक लिखते हैं। अब मान लीजिए हम लोग बताते हैं, अगर कहते हैं y अक्ष से P कितना दूरी पर है, हम लोग क्या करेंगे, P से ये यहां तक का जो दूरी है y अक्ष तक का, इसको नापेंगे हम लोग। Y अक्ष से कितना दूरी पर है ये, तो कितना दूरी पर है, देखिए y अक्ष यही है पूरा यहां से यहां तक, मतलब चार दूरी पर है। लिखेंगे क्या, y अक्ष से, y अक्ष से प्लस चार मात्रक दूरी पर है वो बिंदु P। अब देखिए ध्यान दीजिए, मतलब अगर हमको P तक जाना हो, P तक जाना हो तो क्या करेंगे हम लोग, चलते हैं यहां से, ये भी ध्यान दीजिए मूल बिंदु जो होता है यहीं से चलते हैं, पहले हमेशा x पर चलेंगे, कहीं भी जाना होगा हमको, किसी भी चतुर्थांश में जाना होगा तो पहले x पर चलेंगे, बाद में y पर चलेंगे। तो यहां से हम लोग चलेंगे, यहां जाना है तो किस पर, पहले x पर चलेंगे हम लोग, यहां पहुंचेंगे, मतलब x पर हम लोग कितना चले, चार तक चले। हमको वहां जाना है तो x पर ही जाना है तो प्लस चार तक आए। निर्देशांक देखिए कैसे लिखेंगे, चार पहले x, पहले x निर्देशांक ही लिखा जाता है, फिर बाद में y निर्देशांक। हम लोग यहाँ मूल बिंदु से चले कहाँ तक, चार तक, मतलब ये चार हमने लिखा, कॉमा लगाएंगे। अब हम लोग ऊपर गए, P तक हमको जाना था, ऊपर क्या है, नीचे से ऊपर जाएंगे तो y है, ऊपर y प्लस होता है, कहाँ तक हम गए हैं, प्लस तीन तक, तो यहाँ लिखेंगे प्लस तीन, मतलब पहला वाला जो निर्देश है यही हो गया निर्देशांक। ब्रैकेट में हमने कॉमा लगा के लिखा ये निर्देशांक, बिंदु P का निर्देशांक क्या हुआ, प्लस चार प्लस तीन। अब ये चार और तीन इस बिंदु की स्थिति को बताते हैं कहां पर स्थित है। और देखिए एक बात ये भी ध्यान देंगे, वही माइनस में रहता है तो हम लोग माइनस के तरफ चलते। यक्स क्या है, दाएं तरफ प्लस बाएं तरफ माइनस, वाई क्या है, ऊपर के तरफ प्लस नीचे के तरफ माइनस होता है, इसको याद रखेंगे। तो देखिए P का निर्देशांक हमने आसानी से चार तीन बता दिया। पहला वाला जो होता है यही यक्स होता है और दूसरा वाला यही y होता है। हमेशा याद रखेंगे जो पहला बिंदु लिखा होगा वो यक्स पर, मतलब यक्स पर जो चलेंगे वो होता है, और दूसरा जो होगा y पर चलेंगे वो होता है।
इसी यक्स और वाई निर्देशांक का नाम होता है, इस यक्स वाले का नाम भुज भी होता है और वाई वाले का कोटि भी होता है। मान लीजिए कोई ऐसे पूछता है बिंदु P का निर्देशांक बताइए तो चार तीन बताएंगे, या ऐसे पूछता है बिंदु P का x निर्देशांक बताइए तो केवल चार, बिंदु P का y निर्देशांक बताइए तो तीन। अगर कोई ऐसे पूछता है बिंदु P का भुज बताइए तब भी बात वही हुआ, चार। भुज मतलब यक्स पर जो चलेंगे वही भुज होता है और y पर जो चलते हैं वो कोटि होता है। इसको आप लोग याद रखेंगे, भुज और कोटि को। वही दूरी बताना है, यक्स अक्ष से कितने दूरी पर है, तो यक्स अक्ष से अगर दूरी बताना हो तो y वाला बताएंगे तीन। ध्यान दीजिएगा, यक्स अक्ष से दूरी तो y वाला बताना पड़ेगा दूरी के लिए, और अगर y से पूछता है कितने दूरी पर है तो यक्स वाला बताना पड़ेगा। ये याद रखेंगे आप लोग, इसमें कंफ्यूज होते हैं लोग। अगर दूरी पूछता है यक्स से कितना दूरी तो y वाला बताएंगे, और अगर y से कितना दूरी पूछता है तो यक्स बताएंगे। यही हमने यहाँ लिखा हुआ है। तो ये दूरी के लिए होता है, दूरी के लिए उल्टा बताएंगे, बाकी यक्स अक्ष वाई अक्ष भुज कोटि ऐसे बताएंगे आप लोग। एक और हम लोग लेते हैं अभी, आप लोग क्लियर होंगे। जैसे मान लीजिए यहां पर हम लोग कोई एक बिंदु ले लेते हैं Q, इसकी मतलब इसका हमको निर्देशांक, इसकी स्थिति बतानी है, तो क्या करेंगे, हम लोग मूल बिंदु से ही चलना शुरू करते हैं, इसको याद रखेंगे। हम लोग यहाँ पर खड़े हैं, अब हमको जाना है इस दूसरे वाले चतुर्थांश में इस Q बिंदु तक। कैसे जाएंगे, पहले हमने बताया हमेशा x पर ही चलेंगे, फिर y पर जाते हैं। Y ऊपर से नीचे जाएंगे तो y है, बाएं से दाएं जाएंगे तो ये वाला पूरा x अक्ष है। तो हम लोग यहाँ से इसमें जाना है तो पहले किधर जाएंगे, ऊपर जाना नहीं है क्योंकि पहले x में चलते हैं, तो हम लोग x में आ गए यहाँ तीन तक। देखिए तीन के सामने है तो तीन तक आए, तो तीन इधर क्या होता है, x माइनस होता है, मतलब हम लोग आए माइनस तीन तक, कॉमा लगाएंगे। ऊपर हम लोग गए हैं, ऊपर y होता है तो एक के सामने तक है बिंदु। ये देखिए ऊपर हम लोग कहाँ तक गए, एक तक, मतलब हम लोग ऐसे आए, ऊपर हम लोग गए ये एक दूरी तक देखिए, और ऐसे जो दूरी है ये कितना है, माइनस तीन है। ऊपर के तरफ y प्लस होता है तो एक तक हमने हम लोग गए हैं तो प्लस एक लिखेंगे, मतलब इस क्यू का निर्देशांक माइनस तीन और प्लस एक हो गया। तो इस तरह से निर्देशांक बताना है। किसी बिंदु की स्थिति बताने के लिए जो दो सूचनाओं की जरूरत होगी उन्हीं दोनों को निर्देशांक कहेंगे। कार्तीय तल आप लोग समझ ही गए, जिसमें यक्स अक्ष वाई अक्ष चारों चतुर्थांशों कार्तीय तल होगा।
यक्स वाले निर्देशांक को भुज, वाई वाले को कोटि कहते हैं। मूल बिंदु का निर्देशांक जो होगा जीरो जीरो होगा, क्योंकि यक्स में भी कुछ नहीं जाना है, वाई में भी नहीं जाना है, तो मतलब जीरो जीरो होगा इसका निर्देशांक। यक्स दाएं तरफ प्लस, बाएं तरफ माइनस, वाई ऊपर प्लस नीचे माइनस होता है। चिन्ह आप लोगों को याद रखना है। चिन्ह भी आप लोग ऐसे निकाल सकते हैं, जैसे मान लीजिए हमको इस वाले में जाना हो पहले चतुर्थांश में, तो आप पहले कौन चलते हैं, यक्स में। यक्स इधर क्या होता है, प्लस। ऊपर अब जाएंगे, यहाँ जाना है तो ऊपर वाई होता है, ऊपर से नीचे, इधर वाई ऊपर के तरफ प्लस है, तो मतलब प्लस। देखिए यही हमने बताया था कि पहले चतुर्थांश में दोनों चिन्ह प्लस होते हैं, दूसरे में दोनों चिन्ह क्या होंगे, एक माइनस होता है एक प्लस। कैसे, इसको भी देखिए। हम लोग यहां से चलते हैं, मान लीजिए दूसरे में जाना है, पहले हम लोग यक्स चलेंगे, इधर आएंगे, यक्स क्या होता है माइनस, ऊपर जाएंगे वाई क्या होता है प्लस, तो चिन्ह इसका होता है माइनस प्लस। मान लीजिए तीसरे चतुर्थांश में हमको आना है, यहाँ से पहले यक्स ही में चलते हैं, आप लोग जानते हैं, तो यक्स इधर होता है माइनस, और फिर इसमें आना है तो नीचे आएंगे, नीचे वाई माइनस, मतलब यहाँ दोनों माइनस होता है चिन्ह। और इसमें यहां से हम लोग दाएं तरफ जाएंगे तो प्लस होता है, नीचे आएंगे माइनस होता है। तो ऐसे देखिए चिन्ह को याद रखना है। मान लीजिए ऐसे कोई बिंदु दे देगा, कहेगा माइनस तीन चार है, किस चतुर्थांश में होगा, तो यही आप लोगों को बताना है, ये चिन्ह याद रखेंगे। तो माइनस और प्लस है, माइनस और प्लस दूसरे वाले चतुर्थांश में होते हैं, तो बता देंगे आप लोग ये बिंदु दूसरे चतुर्थांश में होगा। देखिए उम्मीद है कि ये इंट्रोडक्शन आप लोगों को समझ में आया होगा कार्तीय तल के बारे में, काफी इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग ध्यान से समझेंगे। तो हमने बताया था शुरू में आप लोगों को कि प्रश्नावली के क्वेश्चन भी बताएंगे, लेकिन ये वीडियो काफ़ी बड़ा हो रहा है तो इंट्रोडक्शन को आप लोग ध्यान से समझेंगे। अब एक्सरसाइज सॉल्व करना काफ़ी इजी हो जाएगा। तो अगले वीडियो में हम लोग प्रश्नावली 3.2 को भी देखेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही।